असलामलेकुम यह हमारी फिलेप्स की आटो सीपे मशीन है इसको कैसे यूज करना है सेटिंग कैसी करनी है तो यह देख लिए एक दफाग जैसे आप यह प्लग लगाते हैं बैक साइड पर यहां पर यह आप लगाएंगे यह मिशीन का डिस्प्ले आजाता है थरापी लिखा होता है यह फ्लैक सैटप लिखा होता है थरापी पे इसको यह नौबला बटन प्रेस करेंगे तो थरापी पे स्टार्ट हो जाएगी यहां पर यह एर का प्रेशर आना शुरू हो जाए यहां पर आप पाइप लगा के मास लगा के पेशन को यूज करवा लेंगे ओडिया स्क्रीन पे आपको प्रैशर चुब रहा होगा कितना प्रैशर चल रहा होगी यह लाइट जो है यह हमिडिफायर को इंडिकेट करती है कि हमिडिफायर आपका होन है और अभी फाइफ टंपरेचर सेट है इसको आप नोब को गुमाते हैं यह 3, 2, 1, 0 पे ओफ हो जाता है, 1 पे कम टंपरेचर है, 2 पे जैसे जैसे ज्यादा करते जाएंगे टंपरेचर भरता जाएगा हमिडिफिकेशन का, ठीके, स्टैंडर्ड जो है वो 2 और 3 चल रहा होता है, स्टोप करने के लिए एक दफर इसको प्रैस करेंगे डिवाइस टोप हो जाएगी, सेटिंग में जाने के लिए आपने, यह आप गुमाकर लाएंगे सैटप पे, और यह दोनों बटन दबा के रखेंगे, एक यह वाला और यह नोग वाला, यह दोनों बटन दबा के रखेंगे, फिर इसकी सैटिंग उपन होगी, दोबारा फि और CPAP है, यहां तो manual आप यूज़ कर सकते हैं, प्रेशर दे के, यहां आप इसमें auto यूज़ कर सकते हैं, जब manual देंगे, CPAP ज़स्ट कर देंगे, तो फिर आपको नीचे pressure सेट करना पड़ेगा अपना, कितना pressure सेट करना है, अगर auto में है, तो auto में फिर आप minimum और maximum pressure सेट करते हैं, जिस तरह minimum 4 है, इसमें आप 6 कर देंगे, और maximum 20 है, इसको आप 18 कर देंगे, इस तरह patient के हिसाब से उनकी setting हो जाती है, आसे फिर आप, जिसमें alarm वगरा है, जो off किये हुए है, यहां से back आजाएं, यहां से exit करें, और therapy पे आप start करवा देंगे, यह जो आपने 6 pressure सेट कि मेनिमниमब वापको जहां पर चलिए इसके बार यहwow को यहां पर denhक मिटिविकेशन है, इसका है,